हेलो गाइज मेरा नाम रायन है और आज मैं आपको ब्रॉल स्टार्स इस गेम की वीडियो दिखाने वाला हूँ आज मैं आपको काल इस ब्रॉलर की गेमिंग दिखाने वाला हूँ तो गाइज बिना देरी किये लेट्स स्टार्ट तो हमारी मैच में हो चुकी है और हम स्टार्ट कर रहे हैं तो हमें एक ब्रॉल बॉक्स मिल चुका है और हम अब सेकेंड ब्रॉल बॉक्स के लिए जा रहे हैं तो मुझे लगता है मैं तीनों ले सकता हूँ अगर मैंने ट्राइ की तो मुझे एक तो मिल चुका है ठीके दूसरा भी मिल चुका है अब मैं इधर से निकलूंगा तो इदर मोर्टिस है तो मुझे मोर्टिस के ओ इधर बार्ली है तो मुझे बार्ली से जरब बचके ही रहना होगा ओ तो बार्ली मुझे लगते हैं बरने वाला है पेनी उसे मार सकती है तो मुझे इधर एक ड्रिंक भी एनर्जी ड्रिंक मिला है तो मैं इधर जाके इस बार्ली को मरने की ट्राय कर रहा हूंगा मुझे नियुक्ते जाना है मैं उसे पीछे धकेल रहा है और सिर्फ अब चार ब्रॉदर बचे हैं तो हमारे हमें पांच ट्रॉफिस तो मिल सी मिली सकती है एल प्रीमो तो मरे गई एल प्रीमो मरने वाले है तो इधर एल प्रीमो मर चुका है और मुझे क्रूव ने मार दिया तो कोई बात नहीं तो हम क्विट करेंगे तो गाई हमें छे ट्रॉफिस मिल चुके हैं और हमें अब सिर्फ नौ ट्रॉफिस चाहिए तो हम प्ले अगेन करेंगे तो मैच में हो चुके है हमारा गेम थोड़ा सा लैक था पर अब ठीक है वापस तो इदर टिक है तो मिझे उससे जरब बचकी ही रहना पड़ेगा क्योंकि वह बहुत सारे गुले फिक जाता है एक ताइम वह तो टिक को मैंने डैमिज देकर भगा दिया है और मैंने एक मेरा एक पावरपांड लेकर मैं इदर से तो छुपने यह वाला हूं क्योंकि मैं टिक के पास तो नहीं जा सकता है तो अभी साथ ब्रॉलर बचे हैं तो मुझे लगता है टिक टिक जाएगा तो इदर मेरे बाजू में ही एक डाइनमिक है तो मैं उससे तो मंगा नहीं लेने वाला क्योंकि वह मझे बहुत गंदा डैमिक जी सकता है तो सिफ अभी पास ब्रॉलर बचे हैं गाईस और यह डाइनमिक उन में से बॉस्त खतरनाक वाला है जो हमारे लिए बहुत रुकावट कर सकता है उसके पास तो नहीं मुझे लगा कि मैं से मार सकते हूपर वह वापस चला गया तो गाईस सिफ चार फॉलर बचे हैं उन में से दो डाइनमिक है और एक का पता नहीं क्लाउड भी आ चुक है मुझे निकलना ही पड़ेगा तो भी भी ने सुदि नि दे character है और में तो फ़ी कोरा और मैं मारूंगा ओ ठीक है घाइस हमें जीतने का बहुत यह अच्छा चंस है हमारे पास बहुत ही अच्छा चंस है जीतने का तो मैं उसके पास क्लाउड को आने की देरी रखूंगा क्योंकि अगर क्लाउड है तो मैं उससे तो बच गई और इधर मुझे इसको मारने ही पड़ेगा नहीं नहीं तो गाइस डायनेमिक ने सूपर डाल के हमें मार दिया है और कोई बात हैं हमें आठ ट्रॉफी मिल गए हैं तो हमें अब एक ट्रॉफी चाहिए काल को फिफ्टीन करने के लिए तो हमारी मैच में हो चुकी है गाइस और हमारा गेम स्टार्ट हो चुका है और वापस पहली की तरह में वापस एक ब्रॉल बॉक्स लेने की कोशिश करूंगा तर इधर की तर तो उज़े एक भी नहीं दिख रहा ओ इक ब्रॉल बॉक्स अपने आपी खोल तर दिया थे स्टार्टार कूंगा और मुझे लगता है वह भी मुझे आराम से मिल जाएगा जैसे कि मैंने कहा था मुझे मिल गया है तो मुझे मेरे पास अभी दो ब्रॉल बॉक्स के पाइर पॉइंट है और मैं इदर छुप के ही इंतजार करूंगा ब्रॉलर उसको मरने के लिए क्योंकि अभी साथ ब्रॉलर बचे हैं तो पीधर ठीक को एनर्जे ड्रिंग मिल चुका है सब दर को कि ठीक को आरह था угง कि डेमेज तो दे सकता हूँ तो रिको मरने ही वाला है रिको गया तो हमने रिको को मार दिया है और हमने उसका एक पारपर्ण भी मिल चुका है तो हमारे पास अब तीन पारपर्ण है और गेम में सिफ छे ब्रॉलर्स बाकी है तो गाई ये गेम तो बहुत अच्छा चल रहे है और अगर हम फिफ आ गये तो हमारा ओ ठीक है तो हमारा काल अब 15 का हो चुका है सिफ त्री प्रॉलर्स बचे हैं हम सेकंड आने का भी ट्राइ करेंगे मैं सेकंड आने की भी ट्राइ करूंगा तो गाइस चलो अधर अटेकिंग खेल रहा हूँ मैं अब तो मुझे एक एनर्जी डिरिंग दिख रहा है इधर तो मैं वो तो ले नहीं जाओंगो तो अधर डेरियल था तो उसे मुझे मार रहे कोई बात नहीं काइस हमें हमारा काल 15 का हो चुका है गाइस वो और हमें 100 स्टार पॉइंट 200 स्टार पॉइंट मी मिल चुके है गाइस तो गाइस थैंक यू फो वाचिंग मैं अभी एक ब्रॉल बोक्स खोल देता हूँ तो गाइस थैंक यू फो वाचिंग और प्लीज गाइस लाइक और सस्क्राइब कीजे और कमेंट सेक्षन में बताए कि आपको नेक्स वीडियो में कौन सी प्रॉलर की गेविंग चाहिए प्लीज गाइस सस्क्राइब